मैं आपके साथ अरविंद मिश्रा, हम लोग दोनों यानी हम सब मिलकर के देख रहे हैं हिंदी साहित्य इस बार मुख्य परीक्षा में पेपर के रूप में कैसा रहा।
आज के इस प्रोग्राम में UPSC 2024 mains examination optional geography प्रश्न पत्र के एक ओवरऑल व्यू को प्रस्तुत करने के लिए आपके सामने आया हूँ।
I S main का पी एस I R का पेपर हो चुका है और पी एस I R के इस पेपर में हम लोग फर्स्ट लुक चर्चा करने जा रहे हैं कि पेपर कैसा था।
आज के सेशन में हम लोग 2024 को मुख्य परीक्षा जो संपन्न हुई है optional की, उसमें विशेषकर समाजशास्त्र विषय से संबंधित प्रश्न पर First Reaction देखेंगे।
चलिए जो है हिस्ट्री optional का क्वेश्चन पेपर जो है आप लोग का कंडक्ट हो चुका है। अभी बस केवल जो है रैंडम एक हम लोग जो है इसका क्विक रिव्यू देखा जाएगा।
नमस्ते दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का PW only ias पर और मैं आपके साथ अरविंद मिश्रा। हम लोग दोनों यानी हम सब मिलकर के देख रहे हैं हिंदी साहित्य इस बार मुख्य परीक्षा में पेपर के रूप में कैसा रहा। तो बहुत ज्यादा पजल होने की जरूरत नहीं है। ये विषय इतना रुचिकर, इतना आसान है कि इसके प्रश्न भी बदलते नहीं। विषय संक्षिप्त है और प्रश्न सीमित है, घुमा फिरा के वहीं से प्रश्न आते हैं। यदि बात करें बिना समय जाया किए तो फर्स्ट पेपर जो 250 मार्क का है और सेकंड पेपर वो भी 250 मार्किंग यानी 500 अंक का आपका optional. अब अपभ्रंश अवहट्ठ प्रारंभिक हिंदी तैयार कर लीजिए तो हर हाल में दो प्रश्न आते हैं। देखिए पहला प्रश्न, अपभ्रंश अवहट्ठ पर तुलनात्मक चर्चा करें। दोस्तों अगला यूनिट जो है यदि ब्रज अवधी तैयार कर लीजिए तो वहां से भी एक दो प्रश्न इस बार भी देखिए आप, अवधी भाषा की अखिल भारतीय लोकप्रियता का कारण रामचरितमानस और पद्मावत जायसी की रचना। दोस्तों इसके अलावा यदि आप खड़ी बोली को तैयार कर लें तो खड़ी बोली से बड़ा एक प्रश्न, एक छोटा प्रश्न, देखिए वहां से भी प्रश्न पूछा हुआ है, सिद्धनाथ साहित्य की शब्दावली यानी खड़ी बोली के शब्द। और फिर पूछा हुआ है कि भारतेंदु मंडल में राष्ट्र भाषा हिंदी के विकास की यात्रा भारतेंदु मंडल के द्वारा। इतना ही नहीं, सीधे सीधे पूछा हुआ है राष्ट्रभाषा की अवधारणा और हिंदी, खड़ी बोली हिंदी की व्याकरणिक विशेषताएं। यानी फर्स्ट पेपर इतना सिंपल है। अब अपभ्रंश अवहट्ठ प्रारंभिक हिंदी तैयार कीजिए तो दो प्रश्न आने हैं, अवधी ब्रज और खड़ी बोली तैयार कीजिए तो दो प्रश्न आने हैं। इसके अलावा एक हिंदी का मानकीकरण, राजभाषा राष्ट्रभाषा, कुल मिलाकर के प्रश्न देख लीजिए। 18वीं 19वीं शताब्दी में ईसाई मिशनरियों के द्वारा हिंदी का विकास यानी खड़ी बोली का विकास। फिर आप देखें हिंदी भाषा के मानकीकरण, फिर देखें राजभाषा हिंदी विषयक कंप्यूटर के कार्यक्रम यानी किस प्रकार कंप्यूटर के रूप में हिंदी का विकास हुआ या कंप्यूटरीकृत भाषा के रूप में हिंदी का विकास।
कुल मिला के तीन ही यूनिट पर आपको फोकस करने की जरूरत है। अपभ्रंश अवहट्ठ प्रारंभिक हिंदी पहला यूनिट, अवधि ब्रज खड़ी बोली दूसरे यूनिट के रूप में, और राष्ट्रभाषा राजभाषा इसको तैयार कर लीजिए, और एक मानक हिंदी, तो सारे प्रश्न वहीं से आते हैं बिना हिले डुले। जैसे आप भाषा को तैयार करते हैं तो उसी में भाषा उपभाषा बोली है। आप लोग रेगुलर क्लास से अगर जुड़े हुए हैं मुझसे, नियमित कक्षा कार्यक्रम से जो लोग जुड़े हुए हैं, उनको ये प्रश्न देख के लग रहा होगा कि ये भी कोई प्रश्न है, इसको तो चुटकी बजाते ही कर लेंगे हम लोग, क्योंकि सबके लिखित आंसर हमारे पास हैं। दोस्तों यदि आगे हम बढ़ें तो अब इसे खंड ब के रूप में पूछा हुआ है, और वास्तव में ये जो खंड ब है वो हिंदी साहित्य का इतिहास है। यानी फर्स्ट पेपर में एक तो भाषा खंड आता है और फर्स्ट पेपर में जो दूसरा खंड है साहित्य इतिहास, वहां भी टिप्पणी आप देखिए, विद्यापति की गंगा भक्ति, विद्यापति शैव भक्त भी थे, वैष्णव भी थे, शाक्त भी थे। रंगमंच का स्वरूप यानी नाटक और रंगमंच का विकास, प्रयोगवादी कविता की भाषा, देखिए प्रश्न कैसे हैं, रामविलास शर्मा की आलोचना दृष्टि, कृष्ण भक्त मुस्लिम कवित्रियों, कभी मौका लगे तो वृंदावन वगैरह घूम आइए, रसखान की समाधि देखाइए, जो ताज बीबी हैं माता ताज बीबी की समाधि देखाइए, आपको लगेगा कि कृष्ण भक्त कवित्रियां भी थीं। अगले मुद्दे पर आए तो पूछा हुआ है फर्स्ट पेपर में ही आचार्य रामचंद्र शुक्ल की साहित्य इतिहास दृष्टि, इतिहास के बारे में क्या सोचते हैं, विधेयवादी दृष्टिकोण उनका कैसा रहा है, रहस्यवाद के प्रति नजरिया क्या है, सिद्धोनाथों के प्रति, कबीर के प्रति उनका क्या दृष्टिकोण है, आधुनिक साहित्य के विषय में क्या सोचा। अगला प्रश्न रीतिकालीन कवियों की श्रृंगार चेतना। अब रीतिकालीन कविता की केंद्रीय जो चेतना है वो श्रृंगार है। रासलीला की अखिल भारतीय व्याप्ति को स्पष्ट करते हुए प्रदर्शन पद्धति, यदि आप नाटकों के विकास को पढ़ेंगे तो नाट्य रासक की उत्पत्ति रास से भी हुई नाटकों की। अब ये रासलीला कृष्ण भक्ति से जोड़ते हुए अभिनय तक जाने की परंपरा। अगले मुद्दे को देखेंगे तो 20वीं शताब्दी में उपन्यासों का विकास, यानी कह सकते हैं कि जो उपन्यास के यथार्थवादी दृष्टिकोण हैं तो 20वीं शताब्दी के पूर्वार्ध के हिंदी उपन्यासों के कथ्य के आधार पर स्वतंत्रता के दर्शन, स्वातंत्र्योत्तर जो उपन्यास है, खास करके यदि आप बात करें उन उपन्यासों में यथार्थवाद की झलक है। कुछ आप ये कह सकते हैं कि प्रेमचंद के पश्चात जो उपन्यास शुरू हुए उनमें स्वतंत्रता की दृष्टि क्या है, नारी चेतना कैसी है, दिव्या वगैरह को पढ़ें तो क्या स्थिति है। अगले प्रश्न में देखें साठोत्तरी हिंदी कविता, यानी समकालीन कविता, अकविता, नवगीत या जनवादी कविता की बात है। दोस्तों ललित निबंध आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी को आप खूब पढ़े हैं, कूटज पढ़े हैं। दोस्तों ललित निबंध में अगर मान लीजिए एक निबंधकार पूछ ले विवेकी राय, तो इसी पर प्रश्न है, आप छोड़ भी सकते हैं, कुछ मुद्दों को छोड़ सकते हैं। ये हिंदी की सबसे बड़ी खूबसूरती है। अगले मुद्दों को देखें तो भक्ति कविता में भारत बोध, रामचरितमानस को पढ़िएगा, कवितावली को पढ़िएगा तो उसमें भारत बोध की चर्चा, और पूरे भक्ति काल में भारत बोध है, भारतोदय है, कहीं ना कहीं मध्यकालीन लोक जागरण की अभिव्यक्ति है, संपूर्ण सामाजिक जातीय चेतना की बात की गई है। निर्मल वर्मा की कहानी है, फिर रेखा चित्र और संस्मरण पूछा गया है। ऐसे ही अगर आप सेकंड पेपर को उठाएं तो याद रखिए व्याख्या भी जो पूछी जाती है, कबीर सुर तुलसी को कर ले तो देखिए तुलसी, मैथिली शरण गुप्त को कर लीजिए, कामायनी को कर लीजिए, ब्रह्म राक्षस को तैयार कर लीजिए। कुल बारह कवियों को पढ़ना, इनमें से हर बार भक्ति काल के दो कवियों से दो व्याख्या पूछी ही जाती है। और आधुनिक काल यदि आप जयशंकर प्रसाद यानी छायावादी कवियों को पढ़ लें, जयशंकर प्रसाद को पढ़ लें, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला को पढ़ लें, तो वहां से भी व्याख्या आती है। अब देखिए नागार्जुन की पंक्तियां पूछी गई हैं, बादल को घेरते देखा है। ऐसे ही दोस्तों भक्ति काल को हिंदी साहित्य में तैयार करना, चाहे वो फर्स्ट पेपर या सेकंड पेपर, कितना महत्वपूर्ण है। गोस्वामी तुलसीदास के कवितावली पर प्रश्न है, उत्तरकांड इसमें पूछा जाता है। कबीर वाणी के डिक्टेटर हैं, एकदम रटा रटाया प्रश्न है। बिहारी के विरह वर्णन की मार्मिकता, बिहारी श्रृंगार के कवि हैं लेकिन वहां भी विरह वर्णन है। दोस्तों निराला के कविता पर अक्सर प्रश्न आना है, राम की शक्ति पूजा का शिल्प विधान क्या है, यानी निराला की राम की शक्ति पूजा की बुनावट पर महाकाव्यात्मकता है, नाटकीयता है। दोस्तों इन सभी प्रश्नों का डिटेल एनालिसिस तो हम लोग करेंगे PW OnlyIAS के प्लेटफॉर्म पर, आप लोग उससे जुड़े रहें। लेकिन ये देखिए कितने सिंपल प्रश्न है। फिर पूछा हुआ है नागार्जुन के काव्य वैविध्य, यानी उनके काव्य की विविधताएं क्या है। प्रकृति चेतना है, जन चेतना है, सामाजिक यथार्थ है, शोषण विरोध है, राष्ट्रीय चेतना। अगला प्रश्न पूछा है सूरदास के वाग वैदिग्ध यानी उपालंभ पर प्रश्न है। वाग विदग्धता है, वचन वक्रता है, उपालंभता है। कुरुक्षेत्र के आधार पर दिनकर की युद्ध चेतना या युगीन चेतना, सिंपल है, युद्ध क्यों जरूरी है, युद्ध को टाला क्यों नहीं जा सकता, युद्ध क्या अनिवार्य है। महाभारत के युद्ध का प्रश्न उठा करके उन्होंने जो विश्व युद्ध हुए उन समस्याओं को देखने की कोशिश की कि विश्व युद्ध के पश्चात जो जान माल की अपार क्षति हुई, मानवता के लिए युद्ध किस प्रकार घातक रहा और युद्ध क्या जरूरी है। अगले प्रश्न पर आए तो नागार्जुन से ही पूछा है अकाल और उसके बाद पर, कितना सिंपल है।
अगर आप गौर करें तो आठ लाइन की वो कविता है, बच्चे की तरह आप उसको समझ सकते हैं। दोस्तों, प्रश्न पांचवा जो पूछा हुआ है ये फिर व्याख्या के प्रश्न हैं। आप देखिए विपन्नता के सुहाग, ये प्रेमचंद के गोदान की पंक्ति है। आगे जब आप बढ़ें तो देखिए ये दिव्या की पंक्तियां हैं, मारिस और दिव्या के बीच कथन है। व्याख्या इतने सिंपल सिंपल है। आगे देखें तो महाभोज की पंक्ति है, कहीं निर्मल वर्मा की पंक्ति है। कुछ कहानियां उनको ढंग से पढ़ लीजिए, चार उपन्यास तीन नाटक हैं, व्याख्या बहुत सहज है। अगला प्रश्न देखें, आषाढ़ का एक दिन, बहुत सिंपल सबसे मार्मिक नाटक है मोहन राकेश का। अगर इसका कथ्य पूछ ले तो उतना ही आसान है। नाट्य कला और सहज है, एक ही दृश्य है, एक ही अंक है। मैला आंचल पर प्रश्न है, कितना सिंपल है कि मैला आंचल के आधार पर रेणु की काव्य भाषा आंचलिक भाषा है। दिव्या में यशपाल की विचारधारा, निश्चित तौर पर दिव्या में यशपाल की जो विचारधारा है वो मार्क्सवादी है, सामाजिक यथार्थवादी है, है ना। गोदान के कथा विधान की समीक्षा करें, यानी किस प्रकार उसकी कथा है, कथानक कैसा है, कह सकते हैं कि औपन्यासिक कला की चर्चा करें। भारत दुर्दशा के आज भी प्रासंगिक है, भारत भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाटक है। स्कंदगुप्त के आधार पर जयशंकर प्रसाद की राष्ट्रीय चेतना। आगे आप देखें प्रश्न आठ, परिंदे कहानी पर है, श्रद्धा और भक्ति निबंध पर है, और राजेंद्र यादव कहानीकार के रूप में अब तो नहीं रहे। कुल मिला के प्रश्न इतने सिंपल हैं जिनको आप खूब इत्मीनान से कर सकती हैं। कक्षा कार्यक्रम के दौरान अगर आप जुड़ते हैं या जुड़े हुए हैं बहुत से लोग, तो आप समझ सकते हैं कि ये प्रश्न आपके लिए ऐसा लग रहा होगा कि हमने तो सारा तैयार कर लिया, अब भी क्या अभी लिख देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। जुड़िए इनके डिटेल्ड एनालिसिस के लिए PW only IAS पर। तब तक बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार दोस्तों, सर्वप्रथम मैं राजेश मिश्र आज PW only IAS के आज के इस प्रोग्राम में UPSC 2024 mains examination optional geography प्रश्न पत्र के एक ओवरऑल व्यू को प्रस्तुत करने के लिए आपके सामने आया हूं। आपको जैसा कि पता है कि अभी हाल फिलहाल में UPSC ने अपना मेंस एग्जामिनेशन कंप्लीट किया, जिसमें से विविध optional के एग्जाम एक ही दिन थे। उसमें से मैं अगर अपने optional की बात करूं ज्योग्राफी की, तो परंपरागत रूप से आप प्रश्नों को आज मेरे साथ साथ कुछ रूप ठीक रूप से देखेंगे। पहली बात तो मैं आपको यह समझाना चाहूँगा कि ज्योग्राफी की जैसी आम प्रवृत्ति रही है, प्रश्न पत्र ठीक उसी प्रकार से इस बार भी पूछा गया है। जैसा कि ऑलमोस्ट क्वेश्चन इंटर और मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच के पूछे गए थे, जिसका मतलब है कि अंतर और बहुविषयी प्रकृति के पूछे गए थे। दूसरी बात यह भी आपको जानना है कि इतना सुंदर परंपरागत और समसामयिक मुद्दों को मिलाकर के प्रश्न बनाए गए हैं। प्रश्नों का समावेशन इतना पूर्वक व्यवहारिक, जिसको कहते हैं अप्लाइड एंड ट्रेडिशनल, दोनों सेक्शंस को मिलाकर प्रश्न बनाया गया है कि लगभग प्रत्येक प्रश्न को हल करने में विद्यार्थी ने अगर ठीक प्रकार से पढ़ा तो उसके चेहरे में मुस्कुराहट अवश्य होगी। खुशी की बात तो यह भी है कि UPSC ने जो भी प्रश्न पूछे हैं उनमें से ज़्यादातर प्रश्न क्लास में पढ़े हुए विषय बिंदु से संबंधित पूछे गए हैं, क्लास में दिए गए नोट्स से संबंधित पूछे गए हैं, इसलिए विद्यार्थियों को हल करने में दिक्कत नहीं आई है। पर चलिए आज आते हैं प्रश्नों के प्रारूप को समझने के लिए कि आखिर कहाँ से पूछा था, क्या पूछा था। आज केवल 10 से 15 मिनट में केवल मैं इतनी चर्चा प्रस्तुत करूंगा। आफ्टर that इस प्रश्न पत्र के डिटेल एनालिसिस के लिए मैं अगली एक कक्षा आप लोगों को पेपर वन और पेपर टू के लिए अलग से सेपरेटली अपलोड कर दूंगा। यूट्यूब पर ही अपलोडेड रहेगी, जिसे आप देखिएगा, जिसमें सिलसिलेवार तरीके से प्रश्न के विविध पक्षों को मैं समझाऊंगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, आप सभी को पता है, जैसा कि आप सभी को पता है दोस्तों कि इस प्रश्न पत्र में, इस प्रश्न पत्र में आ, प्रथम प्रश्न पत्र और द्वितीय प्रश्न पत्र दोनों में दोनों में कुल आठ प्रश्न पूछे जाते हैं। आठ में से आपको पांच ही प्रश्न हल करने होते हैं, जिसमें से पहला और पांचवा प्रश्न कंपलसरी होता है। शेष दो पार्ट्स में से किसी में से भी कम से कम एक प्रश्न उठाते हुए कुल पांच प्रश्नों को हल करना होता है। नोट तो पहले ही दिया होता है, जिसमें से जो पहला प्रश्न है ध्यान से वो शॉर्ट शॉर्ट नोट टाइप के प्रश्न के रूप में पूछा जाता है। और पहले प्रश्न में आप देखिए क्या क्या पूछा है, कहाँ से पूछा है, कम से कम पहले मैं इसकी बात कर दूं। सबसे पहले व्हाट इज ट्रंकेटेड स्पर, इसके बारे में पूछा और ये कहाँ बनते हैं। तो दोस्तों ये आप लैंड फॉर्म में पढ़ते हैं। लैंड फॉर्म में इसे दो जगह पढ़ा जाता है, एक तो माउंटेन्स में पढ़ते हैं, इरोडेड माउंटेन्स वाले सेक्शन में पढ़ते हैं, तो दूसरा जब सागरीय तरंगे इन्हें अपरदित करती हैं तो तरंगों के अपरदन से जो तटीय रुंडित पर्वतों का निर्माण होता है, स्पर्स के रूप में पाए जाते हैं, उस कंटेक्स्ट में भी इनका अध्ययन किया जाता है। तो बेसिकली ये लैंड फॉर्म से पूछा गया प्रश्न था। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, बहुत आराम से, बहुत आसानी के साथ आप इसका जवाब दे सकते थे, कहीं कोई इसमें कठिनाई नहीं आई दोस्तों। दूसरा बी पॉइंट इसमें जो है, टेम्परेट साइक्लोन के बारे में पूछा गया था कि शीतोष्ण चक्रवात का निर्माण, फैलाव, अक्ष की स्थिति, कुल मिलाकर एक्सिस ऑफ डायलेशन के सहारे इसके एक्सप्लेनेशन को पूछा गया था कि एक्सिस ऑफ डायलेशन के सहारे टेम्परेट साइक्लोन्स किस प्रकार से एक्सपेंड किए हुए होते हैं, इस बात को पूछा था, आप बड़े आराम से दोस्तों इसका भी जवाब लिख सकते थे। परंपरागत रूप से पहला प्रश्न भी ट्रेडिशनल था, दूसरा प्रश्न भी ट्रेडिशनल था। तीसरे में अगर आप देखें, उपर्युक्त उदाहरण सहित समुद्र स्तर में परिवर्तन लाने वाले कारकों की व्याख्या करिए। ये जो प्रश्न है वो कॉन्टेम्प्रेरी टॉपिक है, सी लेवल चेंज समुद्र विज्ञान से है। समुद्र विज्ञान में अपने आप में सिलेबस में भी दिया है सी लेवल चेंज, और सी लेवल चेंज से संबंधित बात है कि आखिर किन किन कारणों से इसमें चेंज आता है, उसके बारे में पूछा गया है। ग्रामीण क्षेत्रों में सामाजिक आर्थिक परिवर्तन में सामाजिक वानिकी के प्रभावों के परीक्षण करिए। सामाजिक वानिकी के बारे में आप इसके दोनों के दोनों पक्ष को पढ़ते हैं, इसके सकारात्मक और इसके नकारात्मक दोनों पक्षों को पढ़ते हैं। तो आपको बताना था कि ग्रामीण जनजीवन में आप जानते हैं कि अर्थ ही है जो कि समाज के विविध आयामों में परिवर्तन ला देता है। तो सामाजिक वानिकी किस प्रकार से ग्रामीण आर्थिक जीवन को प्रभावित की है, कि उसकी वजह से उसकी सामाजिक संरचना में बदलाव आए हैं, क्या कुछ आप ऐसा देख पा रहे हैं? इस संदर्भ में इस प्रश्न को आपको हल करना था। एक पूछा गया है, पर्वतीय क्षेत्र पारिस्थितिकी परिवर्तनों के प्रति अधिक भंगुर होते हैं। कितना बढ़िया प्रश्न है कि आखिर माउंटेन रीजन <clears throat> जो पर्वतीय क्षेत्र हैं, अगर उनके बारे में देखा जाए तो वो आखिर क्यों ऐसा है कि वो ज़्यादा इकोलॉजिकल फ्रेजाइल होते हैं, ज़्यादा मतलब वहाँ का पारितंत्र ऐसा क्यों है कि अगर थोड़ी सी भी आघात पहुँचाया गया, अगर नकारात्मक परिवर्तन किए गए तो पर्वतीय क्षेत्रों का पारितंत्र विनष्ट होने का विनष्ट होने का खतरा उसके अधिक होता है। इस बात पर प्रश्न, प्रश्न पूछा गया था। तो देखो ये वाला जो सेक्शन है, अगर इन तीन को सेक्शंस को देखेंगे, ये तीन सेक्शन इन्वायरमेंट एंड इकोलॉजी से रिलेट करके भी पूछे जा सकते हैं। ये जो दो प्रश्न थे कोर रूप से ट्रेडिशनल ज्योग्राफी से रिलेटेड थे। तो पहले प्रश्न के अंतर्गत जो पांच पूछे गए, इसमें से ये इन्वायरमेंट इकोलॉजी को मिला दिया है और ये दोनों के दोनों ट्रेडिशनल ज्योग्राफी को मिला दिया है। तो इसको लेकर पांच प्रश्न इसमें से पहले में बना दिया। अब दूसरा प्रश्न था, पर्वत निर्माणकारी प्रक्रिया के नवीनतम दृष्टिकोणों का परीक्षण करिए। Explain the recent view of mountain building process. इतना बढ़िया है दोस्तों, इसमें बढ़िया से आप प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी को बता सकते हैं, इसमें बहुत अच्छे से आप ऑसिलेशन थ्योरी को बता सकते हैं। मतलब इसमें रिसेंट के बारे में बात करना है, माउंटेन बिल्डिंग कॉन्सेप्ट को प्रोसेस में आपको रिसेंट थ्योरी के बारे में बात करना है, विश्व में उनके उत्पत्ति के आधार पर विभाजित करना है, आपको फिर <coughs> बताना है कि विश्व स्तर पर जो पर्वत है तो कितने क्रमों में विभाजित हैं, तो कालखंड की दृष्टि से आप इसे एक्सप्लेन कर देते। बहुत ही शानदार ट्रेडिशनल क्वेश्चन था, बड़े आराम से जवाब दे सकते थे। क्लाइमेटोलॉजी के संदर्भ में है कि विश्व जलवायु के कोपेन वर्गीकरण के अक्षांशीय वितरण का वर्णन करिए। सीधा सीधा फैक्ट था दोस्तों।
कोपेन के वितरण के बारे में आपको बताना था, जलवायु वर्गीकरण का, जलवायु जलवायु वर्गीकरण क्यों किया जाता है, और इसके साथ साथ आप थोड़ा सा इस पक्ष पर सीधे आकर आप लिखते तो इस आंसर को बहुत अच्छा कर सकते थे। तो फिर एक प्रश्न पूछा है कि हिंद महासागर की तलीय स्थलाकृतियों को उपयुक्त रेखा चित्र द्वारा विस्तार से समझाइए। दोस्तों एक ऐसा प्रश्न पूछा गया पूरी तरह से कंप्लीट ट्रेडिशनल टॉपिक से, जिसे आप हंड्रेड परसेंट जिसका जवाब आप बड़े सटीकता से दे सकते थे। देखो ओशियनोग्राफी का प्रश्न है, क्लाइमेटोलॉजी का प्रश्न है, जियोमॉर्फोलॉजी का प्रश्न है। एक प्रश्न में तीन टॉपिक है, तीनों से जोड़कर पूछ लिया है। जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटोलॉजी, ओशियनोग्राफी, तीनों से जोड़कर प्रश्न पूछ लिया। दूसरा आगे की बात अगर हम करें तो अब यहाँ आप देखते हैं क्वेश्चन नंबर तीन में एयर मास से संबंधित क्वेश्चन है, वायुराशियों से संबंधित, कि वायु संहितियां एवं संबंधित मौसम गतिकीयता की व्याख्या कीजिए। वायु संहिता किस प्रकार उत्तरी गोलार्ध के मौसम हालात को प्रभावित करती हैं। जब आप एयर मासेस पढ़ते हैं तो एयर मासेस एंड फ्रंट का टॉपिक पढ़ रहे होते हैं, तो इस पक्ष में आपको बहुत डिटेल से अध्ययन करना होता है, तो उस, उसे उस डिटेल डिटेल्ड एनालिसिस से ही कुछ विषय बिंदु पिक करके आप यहाँ इस पर लिख सकते थे। बार बार मैं जब मृदा के बारे में, मृदा निम्नीकरण के बारे में बात करता हूँ तो बताता हूँ कि मृदा अपरदन को किसानों की मृत्यु कहा जाता है। उसी संदर्भ में देखो इसने थोड़ा सा बदलाव करते हुए क्या पूछा है कि मृदा अपरदन रेंगती हुई मौत है, soil erosion is creeping death. उसके बारे में कहता है कि इस कथन को एक्सप्लेन करिए तथा मृदा संरक्षण के विविध उपायों को सुझाइए। अरे बिंदुवार स्पष्ट रूप से फैक्ट लिखना है। बहुत जबरदस्त प्रश्न है। <coughs> प्रश्न ये बहुत गजब का दोस्तों, <coughs> बहुत गजब का। सॉरी आज थोड़ा स्वास्थ्य ठीक नहीं है, इसलिए न तो वो फ्लो आ पा रहा है और ना ही वैसी चीज़ें, पर कोई बात नहीं है। हम जब क्वेश्चन प्रॉपर डिटेल्ड एनालिसिस करवाएंगे तो आपको सारी बातें बहुत अच्छे से समझा देंगे उसमें। पर पहले आप केवल प्रश्न के प्रारूप को देखो। ये प्रश्न है जो इतना मौलिक बनाया गया है कि इसे आप किसी क्लास नोट से नहीं पढ़ेंगे, आप इस क्वेश्चन को किसी बुक से नहीं पढ़ेंगे, आप अपने समझ या बोधगम्यता से बढ़िया से लिख सकते हैं। प्रश्न बेसिकली है जैव विविधता एवं सतत पर्यावरण संरक्षण के महत्वपूर्ण अवयवों के संदर्भ में। तो ये बोलता है कि जैव विविधता एवं सतत पर्यावरणीय संरक्षण के अवयव में अनुभूति, अभिवृद्धि, महत्व एवं भावना, ये जो पूछा है। ये कहता है कि perception, attitude, value and emotion emotion are important component of biodiversity and sustainable environmental conservation. Elaborate. आपको प्रॉपरली इसमें बेटा कुछ नहीं करना, तो बहुत अच्छे से बताना है कि जब तक किसी व्यक्ति में पर्यावरण एवं जैव विविधता के संरक्षण के लिए स्व अनुभूति, स्व अभिवृद्धि और स्वभावना जागृत नहीं होगी तब तक ये काम संभव नहीं हो पाता है। तो इनकी इस पर भूमिका किस प्रकार की होती है, आप बढ़िया से दोस्तों विस्तार देकर समझा देंगे तो आंसर बहुत अच्छा आ जाएगा। इस प्रश्न का जवाब सत्ता, जैव विविधता एवं पर्यावरण संरक्षण के संदर्भ में आप पढ़ते तो है ही हैं, बस इन तीन विषय बिंदुओं को जोड़ देंगे तो आपका बढ़िया जवाब आ जाएगा। चौथा प्रश्न है, भविष्य में पर्यावरण संरक्षण के लिए कार्बन तटस्थता मतलब कार्बन न्यूट्रलिटी के बारे में बहुत डिटेल्ड एनालिसिस आप करते हैं, पेरिस कन्वेंशन के अंतर्गत भी इस पर डिटेल्ड एनालिसिस करते हैं। इसके संदर्भ में राष्ट्रों द्वारा किए गए विभिन्न प्रयासों का वर्णन करिए। आपको इसमें लिखना चाहिए कि कौन सा ऐसा राष्ट्र है जो कार्बन न्यूट्रलिटी के थीम पर कर चलना शुरू कर दिया, प्रथम कार्बन न्यूट्रलिटी वाला राष्ट्र कौन सा है। उदाहरण देते हुए बात करेंगे दोस्तों तो बहुत अच्छा हो जाएगा। परिभाषा के साथ लिखिए, कुछ भी ऐसा खास नहीं है। याजू नदी धारा बेसिकली जब आप रिवर पढ़ते हैं, रिवर सिस्टम पढ़ते हैं, तो नदी जब मुहानों के पास डिचैनलाइज्ड होती है उसके संदर्भ में आप बढ़िया से याजू के बारे में पढ़ते हैं। तो ये लैंडफॉर्म से संबंधित पूछा गया प्रश्न है, तो इसको भी हल करने में कोई दिक्कत नहीं थी। प्रजातियों की समृद्धि में अक्षांश कितना बढ़िया प्रश्न है कि आखिर पूछा बेसिकली प्रजाति का प्रश्न है, लेकिन अक्षांशीय अक्षांशीय प्रवणता से जोड़कर जैव विविधता में एक महत्वपूर्ण भौगोलिक प्रवृत्ति है, इसमें जोड़कर जो पूछा गया है तो इस प्रश्न को बहुत रिच कर दिया गया है। प्लेन रूप से आपसे प्रजाति ना पूछ के बताया गया है कि आखिर किस प्रकार से अक्षांशों के आधार पर बढ़ते अक्षांशों के साथ निम्न से उच्च अक्षांशों पर प्रजातियों में किस प्रकार के परिवर्तन, उनकी समृद्धि, ये तमाम चीज़ें प्राप्त होती हैं, इसके बारे में आप बताते तो बहुत अच्छा आता, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा आंसर लिखा जा सकता था। तो कुल मिलाकर इसके ए पार्ट के अंतर्गत जो चारों प्रश्न दिए थे, चारों में ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे हैं, ज़्यादातर क्वेश्चन ऐसे हैं जो ट्रेडिशनल के साथ कॉन्टेम्प्रेरी टॉपिक से जुड़े हैं। कॉन्टेम्प्रेरी टॉपिक में इन्वायरमेंट को जोड़ दिया गया है और इन्वायरमेंट को जोड़कर बहुत अच्छे प्रश्न बनाए गए हैं। अब यहाँ देखें आप बी सेक्शन में, जिसको आप ह्यूमन ज्योग्राफी वाला सेक्शन कहते हैं, मानव भूगोल के विकास में व्यवहार परक उपागम, बिहेवियरलिज्म के बारे में आलोचनात्मक परीक्षण करना है आपको। बहुत बहुत सरल और सहज प्रश्न है। फिर ये बोल रहा है वह मतलब ये ये बेसिकली वाटर रिसोर्स से संबंधित है, वाटर स्कार्सिटी से संबंधित है कि जल संसाधनों की कमी स्थानीय स्तर पर महसूस होती है। हमको तो ये लगता है कि हमारे यहाँ पानी नहीं है, परंतु इसके कारण तेजी से वैश्विक होते जा रहे हैं। पर यह समस्या केवल स्थानीय नहीं बल्कि दुनिया के स्तर पर है। समझ रहे हैं कि नहीं? दुनिया के स्तर पर और दुनिया के स्तर से जुड़ी हुई है। कैसे, इस बात को बता दीजिए, बस खत्म। मैं इसके लिए लिखाता हूँ, जल प्रचुरता में मिलने वाला एक दुर्लभ संसाधन है, बाकायदा इसे पढ़ाता हूँ आप लोगों को, उसी से बात करिए और लिख डालिए।
सीबीडी, ये सीबीडी जो पूछा हुआ है ना, ध्यान से, सीबीडी जो पूछा हुआ है ना, आपके सेटलमेंट ज्योग्राफी से पूछा है, अर्बन ज्योग्राफी से पूछा गया है, सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट्स जिसे आप कहते हैं, तो आपको सेटलमेंट ज्योग्राफी में अर्बन, अर्बन सेटलमेंट से पूछा हुआ है, बढ़िया से लिख सकते हैं। There is no, there is a need for gender sensitive regional development, कितना बढ़िया बात पूछी गई है। इलाबोरेट, ये कहता है कि क्षेत्रीय विकास तो करिए, प्रादेशिक विकास तो करिए, लेकिन प्रादेशिक विकास में महिलाओं के विकास को भी ध्यान देना चाहिए। ये होता है जेंडर सेंसिटिव रीजनल डेवलपमेंट। बस इतने पक्ष को ध्यान में रख-, रखते हुए अगर आप लिखेंगे तो इस प्रश्न का भी जवाब बहुत अच्छे से दे पाएंगे। रोस्टोव का मॉडल सीधा-सीधा मॉडल है, इसके बेसिकली सैद्धांतिक आधारों के साथ चरण को पूछा गया है, कुछ है नहीं ऐसा इस प्रश्न में, बहुत आराम से लिखा जा सकता था। पांच इसके विषय बिंदु थे, पांचों विषय बिंदु समाप्त इसमें से, आराम से इसको कर सकते हैं। फिर शहरीकरण की प्रक्रिया विशेष रूप से एशिया और अफ्रीका में स्पष्ट है, जहां बहुतायत में शहरी निवासी अत्यधिक गरीबी, बहिष्करण, अति अति संवेदनशीलता एवं हाशिए पर रहने से जूझ रहे हैं। बेसिकली ये जो प्रश्न है ना, ये प्रश्न पूछा गया है आपसे अर्बन स्लम के बारे में, ये बेसिकली अर्बन स्लम का प्रश्न है, तो इसको अर्बन स्लम से जोड़कर लिखिएगा, ठीक है ना, तो बहुत अच्छा लिख पाएंगे। स्पष्ट कीजिएगा भौगोलिक स्थान के भौतिक दृश्य ने किस प्रकार से स्थानिक विश्लेषण, स्थानिक विश्लेषण के प्रारूपों को प्रभावित किया है। इसमें बहुत अच्छे से किया, explain how to physical view of geographical space has impact the form of spatial analysis. मतलब आप जब, जब भी किसी स्पेस की बात करेंगे, रीजन की बात करेंगे, तो उस संदर्भ में पूछा है कि भौगोलिक कारक उसे किस प्रकार से प्रभावित करते हैं, उस आधार को लेते हुए आपको लिखना है, तो आराम से इस प्रश्न का जवाब आप लिख सकते थे। विश्व के समकालीन भू राजनीतिक परिदृश्य के संदर्भ में हार्टलैंड सिद्धांत की बेसिकली कॉन्टेम्प्रेरी पूछा है कि वर्तमान में क्या हार्टलैंड प्रासंगिक है, वर्तमान में क्या हार्टलैंड प्रासंगिक है, है तो क्यों है, नहीं है तो क्यों नहीं है। उदाहरण देते हुए आपको बता देना है, प्रश्न यहाँ पर हल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ है कि डी विटालिसी के कृषि, सीधा सीधा फैक्ट है, कृषि प्रदेशों के वर्गीकरण के आधारों पर, आधारों की बात करें, सीधा सीधा फैक्ट है दोस्तों, कहीं कठिनाई आने का प्रश्न ही नहीं है। पराराष्ट्रीयता, वाह कितनी बढ़िया है, व्हाट इज ट्रांसनेशनलिज्म, ठीक है, आजकल तो आप देखेंगे इसकी होड़ लगी हुई है, होड़ लोगों में होड़ लगी हुई है, खासकर शिक्षित युवाओं में। Why is the scale and scope of transnational linkages of diaspora, मतलब इस समय पर जो लगातार बात चल रही है दुनिया के स्तर पर लगातार, वीजा पॉलिसीज को लेकर, उस संदर्भ में ये जानना, ये पूछना, ये समझना लाजमी बनता है कि आखिर पराराष्ट्रीयता क्या है, हाल की अवधि में प्रवासियों में पराराष्ट्रीय संबंधों का पैमाना एवं दायरा क्यों अत्यधिक बढ़ता जा रहा है। तो आपको बढ़िया से इसका बता सकते हैं। हालांकि मैं माइग्रेशन जब पढ़ाता हूँ तो माइग्रेशन के संदर्भ में, माइग्रेशन के संदर्भ में मैं बहुत डिटेल से बात करता हूँ कि जो अंतर्राष्ट्रीय प्रवास है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवास के कारण क्या है, उन कारणों का प्रभाव क्या है, तमाम चीज़ें मैं पढ़ाता हूँ और उसमें सब चीज़ें आ ही जाती हैं। माइग्रेशन से प्रश्न है बेसिकली। विकासात्मक योजना के लिए प्रदेशों के चयन में अपेक्षित मानदंडों का आकलन करिए। ये बेसिकली रीजनल ज्योग्राफी का क्वेश्चन है, रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग का क्वेश्चन है। रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग में सबसे पहले हम रीजन की ही अवधारणा पढ़ते हैं, रीजन की ही अवधारणा पढ़ते हैं और रीजन को चयनित किए जाने के आधारों की ही बात करते हैं, उसी से संबंधित ये प्रश्न पूछा गया है। पूरक प्रदेश क्या है? अभी तक आप लोगों ने बफर स्टॉक पढ़ा था, अब पूरक प्रदेश पढ़ना है तो आपको मेरी क्लास में आना होगा। अधिवासियों के पदानुक्रम के संदर्भ में क्रिस्टॉलर द्वारा प्रतिपादित विभिन्न प्रकार के पूरक प्रदेशों का वर्णन करिए। बहुत कम, बहुत कम लोग हैं जो इस टाइप का क्वेश्चन टच करते हैं। पढ़ें, समझें, मेरी क्लास से आप देखें इसे कितनी बढ़िया तरीके से पढ़ा जा सकता है, बहुत अच्छे से। ये प्रश्न तो अभी नया बना दिया, अभी नए परिघटना से बना दिया। विश्व में सेमीकंडक्टर के विनिर्माण में स्थानिक परिवर्तनों एवं उभरते प्रारूपों का विश्लेषण करिए। ऐसे प्रश्न बेसिकली क्लास में नहीं पढ़े जाते, ऐसे प्रश्न एग्जामिनेशन हॉल में बेसिकली समाचार आदि से पढ़ती हुई घटनाओं के आधार पर इन्हें हल किया जाता है। विकसित देशों में आने वाले कुछ दशकों तक जनसंख्या गतिकी में प्रजनन के बजाय प्रवास मुख्य चालक होगा। कथन का परीक्षण फिर से माइग्रेशन, माइग्रेशन के कारण तमाम बातें यहाँ से क्यों विकसित देशों में इमिग्रेशन, विकासशील देशों से एमिग्रेशन क्यों हो रहा है, उसके कारणों की आपके परीक्षण करना है। बहुत अच्छा प्रश्न है, बहुत अच्छे से आप इसको भी हल कर सकते हैं। तो प्रथम प्रश्न पत्र में आप देख पा रहे हैं इस प्रकार से कि अगर आठ प्रश्न हैं तो आठ में से एक प्रश्न ऐसा है जिसे आपको क्लासरूम में नहीं बल्कि एग्जामिनेशन हॉल में ही बैठकर हल करना होता, अदरवाइज बाकी सबकी तैयारी आप कक्षाओं के दौरान कर सकते थे। लेकिन तैयारी किए जाने वाले विभिन्न पक्षों में आपने प्रश्न पत्र को देखकर ये जरूर अनुमान लगाया होगा कि एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी वाले पक्ष को बहुत अच्छे से पढ़ना होगा, उससे काफ़ी प्रश्न तो इंडिपेंडेंटली पूछे ही जा रहे हैं, बाकी भी जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उससे कहीं ना कहीं प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष जुड़ाव है। दूसरा, इस बार आ, पूरे के पूरे पाठ्यक्रम के प्रत्येक सेक्शन को टच किया है UPSC ने, पाठ्यक्रम के प्रत्येक सेक्शन को टच किया है। इसलिए जब भी आप पढ़ने की स्ट्रेटजी बनाएं, ऐसी स्ट्रेटजी बनाएं कि आपको लगातार काम करना है, ऐसा नहीं करना है कि किसी प्रश्न पत्र को कम, किसी टॉपिक को अधिक और किसी को कम पढ़ना है। इससे तो आपके लिए यही बात उभर कर आती है। अब आते हैं फटाफट दोस्तों सेकंड पेपर में, थोड़ा टाइम कम लेते हैं सेकंड पेपर में। सेकंड पेपर को आप देखेंगे तो जो ये पहला वाला मैपिंग का क्वेश्चन है, बहुत सरल, लून करर सर गुआ जामदा सब की बात करते हैं, रायडाक नदी के बाद एकता नगर ये कॉन्टेम्प्रेरी है, चंदनवारी ये कॉन्टेम्प्रेरी है, बबीना ये कॉन्टेम्प्रेरी है, तातीपाका और औलंग हवाई अड्डा ये कॉन्टेम्प्रेरी नहीं है बल्कि ये ट्रेडिशनल है, कराईकल अरपन्ना ये ट्रेडिशनल है। तो हमेशा ऐसा पूछा ही जाता है कि UPSC 10 अगर ये पूछा है तो 10 में से 3-4 हमेशा कॉन्टेम्प्रेरी विषय बिंदु पूछता है और 5-6 ट्रेडिशनल। तो बहुत अच्छे से इसका जवाब आप इसमें ट्रेस करके लिख सकते थे, कहीं कोई कठिनाई नहीं है। शिवालिक के निर्माण को स्पष्टीकरण कितना सरल, संरक्षण व प्रजनन केंद्र गिद्ध संरक्षण के बारे में फैक्ट पूछा है। सेकंड प्रश्न पत्र में बहुत सारे फैक्ट्स है, बहुत सारा कॉन्टेम्प्रेरी टॉपिक है। 20-25 के बीच में जो भी कार्य योजना बनाई गई है उसके बारे में पूछा है। सीधा सीधा पूर्वोत्तर भारत की भू राजनीति की संवेदनशीलता की रणनीतिक रूप से क्यों महत्वपूर्ण है, इसके बारे में कैसे कैसे इसकी सीमाएं सबके साथ स्पर्श करती है, तो इसकी स्ट्रेटेजिक महत्व क्या है उसके बारे में पूछ लिया है। भारत में कृषि समृद्धि को नियंत्रित करने वाले संस्थागत कारकों के रूप में भूमिका निभा रहे हैं। <clears throat> डिफरेंट डिफरेंट संस्थागत कारक जितने भी हैं आप उनको लिख डालिए, खत्म हो जाएगा। भूमि सुधार से लेकर आगे तक की बातें कर डालिए, ये सारा का सारा प्रश्न का जवाब बढ़िया से आ जाएगा। भारतीय अंतरिक्ष नीति 2023 सीधा फैक्ट है, आप उसके बारे में पढ़िए और लिखिए। ये भारत के सैन्य गठन की प्रक्रिया पर विवेचना करिए। ये दोस्तों जो प्रश्न है ना, ये प्रश्न है ट्रेडिशनल सेटलमेंट ज्योग्राफी का, सेटलमेंट ज्योग्राफी का बढ़िया से कर सकते हैं। भारत में आर्थिक विकास में व्यापक क्षेत्रीय असमानताएं, बिल्कुल असमानताएं हैं। प्रतिरूप निहितार्थ और चुनौतियों की व्याख्या करिए। प्रश्न बड़ा है, थोड़ा ठीक से लिखना पड़ेगा, बढ़िया से लिखना पड़ेगा, है ना। भारत में हिमनदों की प्रकृति में विभिन्नताओं और जलवायु परिवर्तन के कारण उत्पन्न होने वाले मुद्दों पर चर्चा करिए। सारे प्रश्न, सारे प्रश्न बहुत अच्छे हैं भारत में घरेलू पर्यटन के संबंध में। हाँ, ये बात जरूर ध्यान रखिए कि सेकंड पेपर उस बच्चे का बहुत अच्छा होगा जो न्यूज़ के संपर्क में बहुत अच्छे से रहता है, मैगजीन के संपर्क में बहुत अच्छे से रहता है। जितना अच्छे से जीएस का भी प्रश्न पत्र हल करता है उतना ही अच्छे से optional का प्रश्न पत्र हल करता है। इसकी प्रकृति कुछ वैसी देखने के। माइग्रेशन से संबंधित प्रश्न है, रीजनल डेवलपमेंट एंड प्लानिंग से संबंधित प्रश्न है, ट्राइबल डेवलपमेंट एरिया से, फिर ये नदी जल विवादों आदि से संबंधित जोड़कर इसे देख सकते हैं। सेक्शन बी के अंतर्गत फिर से वैसे पांच प्रश्न, जिसमें से कुछ हिस्सों में वार्षिक वर्षा के वितरण के भौगोलिक कारक को आखिर वार्षिक वर्षा के वर्षा को किस प्रकार से भौगोलिक कारक प्रभावित करते हैं। भारतीय जनसंख्या बहुसंख्य नस्लों में प्रभावित होती है, यहाँ के रेसेस के बारे में पूछ लिया है। भारतीय कृषि क्षेत्र एवं प्रौद्योगिकी में परवर्ती भूमिका, मतलब प्रौद्योगिकी की क्या किस प्रकार की भूमिका कृषि क्षेत्र में पड़ती जा रही है इसके बारे में पूछ लिया। भारत के सूखा प्रवण क्षेत्रों के विकास हेतु क्षेत्र विशिष्ट रणनीति किस प्रकार की बनाई जा सकती है इसके बारे में। भारतीय बंदरगाहों एवं क्षेत्रीय विकास के बीच बेसिकली जो पश्चिम लैंड प्रदेश होता है उसके बारे में पूछ रहा है कि बंदरगाहों से जुड़े हुए जो पश्चिम लैंड प्रदेश है उसके विकास के लिए क्या योजनाएं बनाई जा सकती। प्रॉपर बहुत अच्छा सा प्रश्न है, बहुत अच्छे प्रश्न है। औद्योगिक अपशिष्ट विविधीकरण मतलब औद्योगिक उद्योगों से कितने प्रकार के अपशिष्ट निकलते हैं, ठोस एवं तरल, गैसीय, सब प्रकार के, उनकी उनसे जुड़ी उनकी उनसे जुड़ी क्षमताओं और चुनौतियों की विवेचना कर देनी है सारे से। भारतीय राज्यों की सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, लिंग, आयु संरचना, फैक्ट है, सीधा का सीधा, फिर सीधा सीधा फैक्ट है पॉपुलेशन ज्योग्राफी से। फिर नेक्स्ट है ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्रों में जल शक्ति अभियान, देख लो सीधा फैक्ट्स है जल शक्ति अभियान के संदर्भ में। सातवें नंबर, भारत विश्व के मामले में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। भारत द्वारा महत्वपूर्ण वैश्विक एवं क्षेत्रीय शिखरों में अपनाए गए रुक सारा कॉन्टेम्प्रेरी। तिहत्तरवें संविधान संशोधन कॉन्टेम्प्रेरी। भारत, ग्रामीण भारत में लघु एवं खंडित भूमि जोत कृषि पारिस्थितिकी प्रणाली में फैक्ट है, सीधा फैक्ट है। भारतीय नगरों की आकार की एवं ऐतिहासिक का ऐतिहासिक वर्णन किस प्रकार किया जा सकता है, ठीक है, अर्बन ज्योग्राफी से प्रश्न है, अर्बन ज्योग्राफी से। कुल मिला के जो भी प्रश्न आप देख रहे हैं, कुल मिला के तो आपने प्रथम प्रश्न पत्र में देखा कि प्रथम प्रश्न पत्र ऐसा है जिसको बहुत आसानी से हल किया जा सकता है, तो द्वितीय प्रश्न पत्र को और आसानी से हल कर सकते हैं यदि आपने करंट्स के टॉपिक भी ठीक से पढ़े हुए हैं। बस कुल मिला के ज्योग्राफी में जैसे एज यूजुअल प्रश्न पूछता रहा है वैसे ही पूछा गया है। प्रश्न बिल्कुल कठिन नहीं है, मज़ेदार प्रश्न है, अंकदायी प्रश्न है, जो भी प्रश्न है बहुत अंकदायी है। पढ़ेंगे, ठीक से लिखेंगे तो बढ़िया अंक पाएंगे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं डेटा डिटेल्ड एनालिसिस के साथ अगली कक्षा में। पेपर वन का एक, एक डिटेल एनालिसिस अलग से होगा, पेपर टू का अलग से होगा। धन्यवाद दोस्तों।
हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो IAS मेन का पीएसआईआर का पेपर हो चुका है और पीएसआईआर के इस पेपर में हम लोग फर्स्ट लुक की चर्चा करने जा रहे हैं कि पेपर कैसा था। तो First Reaction है एक पेपर का। इसके अलावा पेपर में जितने भी क्वेश्चन आए हैं उन क्वेश्चन को विस्तार से क्या लिखना था, कैसे आंसर करना था, डूज एंड डोंट्स क्या थे किसी क्वेश्चन में, इन सारी बातों के लिए हम लोग एक अलग से वीडियो बनाएंगे। लेकिन ये जो वीडियो है वो बहुत संक्षिप्त में केवल क्वेश्चन के पैटर्न को समझने के लिए है। तो एज यूजुअल पेपर बहुत कठिन नहीं था, पेपर सरल पेपर आप कह सकते हैं कि पीएसआईआर का पेपर एज यूजुअल जैसे आता है लगभग उसी तरीके से पीएसआईआर का पेपर पूछा गया है। पेपर कठिन नहीं था, कठिन की श्रेणी में नहीं रखा जा सकता। एक बात। दूसरी बात, UPSC ने पहले ही कहा है कि हम किसी ट्रेंड को, किसी पैटर्न को सेट नहीं होने देंगे। निश्चित रूप से आप जब पेपर देखोगे तो आपको इस बात का अंदाज़ा लग जाएगा। जैसे हम लोग पेपर की एनालिसिस करते हैं तो एनालिसिस का एक तरीका ये होता है कि भाई इस टॉपिक से इस साल कितने नंबर के क्वेश्चन पूछे गए, फिर अगले साल कितने नंबर के क्वेश्चन आएंगे या नहीं आएंगे, उसके आधार पर हम एक पैटर्न ड्रा करने की कोशिश करते हैं। मैंने आपको पहले भी बताया है कि ये पैटर्न ड्रा करने की कोशिश मत कीजिए, कॉम्प्रिहेंसिवली पूरे सिलेबस को कवर कीजिए, क्योंकि यूपीएन, UPSC ने साफ कह रखा है कि हम कोई पैटर्न सेट नहीं होने देंगे। तो हम कोई पैटर्न सेट नहीं होने देंगे तो आप पैटर्न ड्रा करने की कोशिश क्यों कर रहे हो? अगर आप इस पैटर्न को ड्रा करके तैयारी करोगे तो आपकी तैयारी डिरेल हो जाएगी। तो आ, हमें कॉम्प्रिहेंसिवली पूरे सिलेबस को कवर करना है। हाँ, जो पेपर है वो हमें फिर से इस बात को याद दिलाता है। इसके अलावा अब जैसे फर्स्ट पेपर है तो फर्स्ट पेपर में एकदम ट्रेडिशनल तरीके से ही क्वेश्चन पूछे गए। क्रांति पर लॉक का विचार पूछ लिया गया, व्यवहारवाद के विषय में क्वेश्चन पूछ लिया गया, ग्राम सभा को लेकर के क्वेश्चन पूछ लिया गया, संवैधानिक नैतिकता को लेकर के क्वेश्चन पूछ लिया गया, संविधान सभा में जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पेश किया गया उस पर क्वेश्चन पूछ लिया गया, विधान परिषदों के औचित्य पर क्वेश्चन पूछ लिया गया। तो जितने भी तरीके के क्वेश्चन हैं वो बड़े ट्रेडिशनल तरीके के क्वेश्चन हैं। आप ये नहीं कह सकते कि जो करंट में इश्यूज़ बहुत ज़्यादा रन कर रहे थे उन इश्यूज़ को फोकस किया गया हो, ऐसा नहीं है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें करंट में चलती रहती हैं तो ये उसका आप बैकग्राउंड मान सकते हो, लेकिन सीधे करंट से फर्स्ट पेपर में क्वेश्चन पूछने की कोशिश नहीं की गई, ट्रेडिशनल तरीके से ही पेपर बनाया गया। जो सेकंड पेपर है पीएसआईआर का, ऑब्वियसली सेकंड पेपर में आईआर है, इंटरनेशनल रिलेशन है, तो वहाँ ट्रेडिशनल क्वेश्चन तो नहीं हो सकता। हाँ, जो कंपैरेटिव पॉलिटिक्स का पार्ट है, तुलनात्मक राजनीति का हिस्सा है, वो सैद्धांतिक पार्ट है, कॉन्सेप्चुअल पार्ट है, इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की जो थॉट और थ्योरीज हैं वो कुछ कंसेप्चुअल पार्ट है। इसके अलावा जब हम लोग इंटरनेशनल रिलेशन पढ़ते हैं तो उसमें बहुत सारा बैकग्राउंड है, जैसे सेकेंड वर्ल्ड वार से किस तरीके से पूरा सिस्टम डेवलप हुआ है, किस तरीके से अप्स एंड डाउन्स आए हैं, तो इन सारी बातों को लेकर के क्वेश्चन लगातार बने हैं और क्वेश्चन पूछे गए हैं। नाफ्टा के लिए अभी सम्मेलन, नाफ्टा के लिए फिर से बात उठी थी आ, कुछ समय पहले, तो नाफ्टा पर उन्होंने क्वेश्चन बना दिया।
म्यांमार में जो कुकी और मैतेई का संघर्ष है, म्यांमार और भारत की सीमा पर मैतेई और कुकी का संघर्ष है, इस संघर्ष को लेकर के उन्होंने भारत ने जो फ्री मूवमेंट रिजीम को रद्द किया है, समाप्त किया है, इसको लेकर के क्वेश्चन बना दिया गया। इसराइल ने हमास पर अटैक किया है, इसको लेकर के भारत की फ़िलिस्तीन की के संबंध में विदेश नीति पर क्वेश्चन पूछ लिया गया है। श्रीलंका और चीन और भारत के त्रिकोणीय संबंध पर क्वेश्चन पूछ लिया गया। तो जो भी क्वेश्चन है आईआर में वो सारे के सारे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हैं। अगर आपने एक साल का करंट अफेयर्स कवर कर रखा है तो इंटरनेशनल रिलेशंस के क्वेश्चन उस दायरे से बाहर पूछे नहीं गए हैं। हाँ, लेकिन जब आपको आंसर करना है तो क्वेश्चन पूछने का ढंग बेहद अच्छा है और स्वाभाविक सी बात है कि आपको उसी तरीके से एनालिटिकल व्यूज़ आपको डेवलप करने पड़ेंगे जो रिसेंट इश्यूज़ हैं उन सारे रिसेंट इश्यूज़ पर। जैसे भारत के सुरक्षा परिषद में वीटो को लेकर के क्वेश्चन पूछा जाता रहा है, इस बार भी पूछा गया है। पैटर्न चेंज कर दिया गया, क्वेश्चन पूछने का पैटर्न चेंज कर दिया गया। तो क्वेश्चन आप देखोगे कि क्वेश्चन जो पूछे गए हैं चाहे फर्स्ट पेपर में चाहे सेकंड पेपर में, क्वेश्चन बहुत कठिन नहीं है, क्वेश्चन अप्रोचेबल हैं। अगर आपने कॉम्प्रिहेंसिवली, मैंने कहा कि ये नहीं देखना है कि इस टॉपिक से इस बार इतना क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इतने नंबर के क्वेश्चन आ गए हैं तो अगली बार हो सकता है इस टॉपिक से इतने क्वेश्चन ना पूछे जाएं या इतने टॉपिक से इतने ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कोई ट्रेंड कोई पैटर्न फॉलो नहीं करता UPSC. UPSC ने पहले ही कह रखा है, हमको भी ऐसे पैटर्न पर चिंतन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप बिना किसी इस तरीके के पैटर्न पर चिंतन किए हुए आप पूरे सिलेबस को कॉम्प्रिहेंसिवली कवर कीजिए अगर आप 60% प्लस मार्क्स अचीव करना चाहते हैं तो। हाँ, पेपर ऐसा था कि अगर आपने थोड़े से सतर्क होकर के तैयारी की है तो 60% प्लस मार्क्स पाना आपके लिए कठिन नहीं रहा है। लेकिन डिपेंड करता है कि आपने तैयारी को कितने एनालिटिकल व्यूज़ से और कितने कॉम्प्रिहेंसिवली आपने किया है, कितने व्यापक तरीके से, कितने समग्र तरीके से आपने तैयारी कर रखी है, इसी के आधार पर आपके मार्क्स निर्भर करते हैं और आपने कितनी प्रैक्टिस कर रखी है। तो ओवरऑल पेपर बहुत अच्छा था, जैसे हर साल पेपर पूछे जा रहे हैं उसी तरीके से पीएसआईआर का भी पेपर पूछा गया है और होपफुली आगे भी पीएसआईआर के पेपर ऐसे ही पूछे जाते रहेंगे। शेष एक एक क्वेश्चन में क्या-क्या आंसर लिखना था और क्या नहीं लिखना था, इन सारी बातों के विषय में जो एक एक शब्द की आंसर की एनालिसिस है, फर्स्ट पेपर फिर सेकंड पेपर, इन सब के विषय में हम लोग फिर विस्तार से जल्द ही वीडियो लेकर आने वाले हैं, आपके साथ हम लोग कनेक्ट होंगे। फिलहाल ये केवल और केवल वीडियो आपके लिए ये बताने के लिए था कि UPSC के पेपर का अप्रोच कैसा था। इस वीडियो में इतना ही। Thank you.
हेलो एस्पिरेंट, स्वागत है आप सभी का PW only IAS के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। आज के सेशन में हम लोग कल यानी दिनांक 29 सितंबर 2024 को मुख्य परीक्षा जो संपन्न हुई है optional की, उसमें विशेषकर समाजशास्त्र विषय से संबंधित प्रश्न पर First Reaction देखेंगे, यानी प्रश्न का नेचर कैसा था, प्रश्न में क्या-क्या पूछा गया, तैयारी करते वक्त किन बातों का ध्यान रखा जाना चाहिए, इन्हीं सभी बातों पर आज के इस छोटे से सेशन में मैं गौतम आनंद आपके समक्ष चर्चा करने आया हूं। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 20 सितंबर 2024 से लेकर 29 सितंबर 2024 तक सिविल सेवा 2024 की मुख्य परीक्षा का आयोजन किया गया और कल वैकल्पिक विषय का प्रश्न पत्र वन और द्वितीय दोनों ही संपन्न हो गया और उसी क्रम में कल समाजशास्त्र विषय का भी वैकल्पिक विषय की परीक्षा संपन्न हुई। तो समाजशास्त्र विद्यार्थियों के मन में उत्सुकता बनी होगी कि प्रश्न क्या रहा, नेचर ऑफ क्वेश्चन क्या रहा, हमें तैयारी करते वक्त किन पक्षों का ध्यान रखा जाना चाहिए। इन्हीं सभी बातों के मद्देनजर यह सेशन आपके लिए बहुत ही यूजफुल साबित होगा। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो समाजशास्त्र पेपर वन है, समाजशास्त्र का पेपर वन यह कुल मिलाकर 10 यूनिट में बटा हुआ है, यानी इसमें कुल आपको 10 यूनिट पढ़ने को दिए गए हैं, है ना। पहले UPSC लास्ट ईयर जो है वो प्रत्येक यूनिट से 30 से लेकर 50 अंक तक के सवाल उसने सेट किए, यानी लगभग आप सभी जानते हैं कि कुल 8 प्रश्न होते हैं, एक प्रश्न का 50 अंक, यानी 50 अंक के एक प्रश्न है तो 8, यानी 8 प्रश्न यानी 400 अंक के कुल प्रश्न होंगे, जिसमें से 250 अंकों का उत्तर आपको लिखना है। और क्वेश्चन नंबर 1 और 5 मैंडेटरी होते हैं, जिसमें 5 शॉर्ट नोट्स 10 मार्क्स के 150 शब्दों में आपको लिखने होते हैं। तो इस बार जो पैटर्न है, अगर हम नेचर ऑफ क्वेश्चन की बात करें, अगर हम कि इस बार के एग्जाम में क्वेश्चन जो है बहुत ही सरल पूछे गए, दोनों ही पेपर में अगर आप कहें तो प्रश्न जो है नेचर ऑफ क्वेश्चन अगर हम कहें कि नेचर ऑफ जो क्वेश्चन थे बहुत ही आसान, बहुत ही आसान और ज्यादातर यह कंसेप्चुअल क्लैरिटी पर बेस्ड थे और कुछ आपके व्यावहारिक ज्ञान पर, यानी कंसेप्ट प्लस आपके प्रैक्टिकल नॉलेज को मिक्सअप करके सवाल ज्यादा बने। दूसरा जो है सेम पैटर्न ऑलमोस्ट रिपीट किया गया जो विगत वर्षों में चल रहा है, यानी सभी पैटर्न सभी यूनिट से क्वेश्चन इस वर्ष तीन चार यूनिट से पेपर वन में क्वेश्चन कुछ अधिक पूछ दिए गए जो अनएक्सेप्टेड है, अनएक्सेप्टेबल है। <clears throat> मतलब बच्चों को लग रहा था जैसा पैटर्न है उस हिसाब से जो तैयारी वो कर रहे थे उसमें कहीं ना कहीं ये हट कर है, क्योंकि जैसे माना गया कि थिंकर से 30 40 50 नंबर तक के सवाल आएंगे, लेकिन इस वर्ष थिंकर से अगर आप देखें तो 90 नंबर तक के सवाल आ गए। तो ये कुछ जो है वो अनएक्सपेक्टेड एक्सपीरियंस बच्चों ने इसको महसूस किया। कुछ खंड से ज्यादा प्रश्न हैं तो उसके बारे में मैंने आपकी सुविधा के लिए पूरा एक चार्ट बना दिया है, चलते हैं उसको देख लेते हैं, डिस्कस करते हैं। जैसे पेपर वन के अंतर्गत यूनिट वन जो समाजशास्त्र विद्या शाखा को समर्पित है, क्वेश्चन नंबर वन ए और टू ए यानी तीस मार्क्स के सवाल इससे पूछे गए। पेपर वन का यूनिट टू समाजशास्त्र विज्ञान के रूप में, इससे क्वेश्चन नंबर टू बी ये जो है ये एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन नंबर है, यानी इससे बीस मार्क्स का सवाल पूछा गया। यूनिट तीन की बात करें जो रिसर्च मेथोडोलॉजी एंड एनालिसिस से रिलेटेड है, उसमें क्वेश्चन नंबर थ्री ए और फोर ए यानी कुल मिलाकर चालीस नंबर के सवाल यहां से आए। इसके अलावा सामाजिक चिंतक विचारक जिन बच्चों ने थिंकर को जमकर उसकी तैयारी की है उनके लिए इस वर्ष बहुत सरल रहा होगा, क्योंकि प्रश्न अगर हम देखें तो छह थिंकर पढ़ने हैं और पांच थिंकर से एक मर्टन को छोड़कर आप देखें तो लगभग सभी पांच थिंकर से सवाल पूछे गए। मार्क्स से, दुर्खिम से, वेबर से, पार्सन से, मीड से, सभी से सवाल है और दो बीस नंबर वाले और चार शॉर्ट नोट्स हैं, यानी सामाजिक चिंतक से कुल मिलाकर अस्सी अंक का सवाल पूछा गया यूनिट फोर से। यूनिट फाइव स्तरीकरण और गतिशीलता से जहां चालीस से पचास नंबर के सवाल पहले आते रहे हैं, वहां से मात्र बीस मार्क्स का सवाल इस बार पूछा गया। यूनिट नंबर सिक्स पेपर वन का कार्य एवं आर्थिक जीवन, इससे अगर आप देखें तो कुल मिलाकर चालीस नंबर के सवाल पूछे गए। इसी प्रकार राजनीति एवं समाज से पेपर वन में मात्र एक शॉर्ट नोट्स पूछा गया दस मार्क्स का। अगर हम गौर करें तो जो लास्ट के दो यूनिट है, यूनिट नंबर एट धर्म और समाज से सत्तर नंबर के सवाल पूछे गए। आप देख सकते हैं जिसमें दो जो हैं वो बीस बीस नंबर के सवाल हैं, तीन आप कह सकते हैं और एक दस नंबर का सवाल, यानी कुल मिलाकर अगर आप देखें तो सत्तर मार्क्स के सवाल धर्म एवं समाज यूनिट एट से पूछे गए। पेपर वन की बात हो रही है। पेपर वन के यूनिट नंबर नाइन नातेदारी की व्यवस्था से तीस नंबर के सवाल यहां से आए और लास्ट टॉपिक जो है आपका आधुनिक समाज में सामाजिक परिवर्तन, यहां से भी प्रश्न ठीक ठाक पूछे गए, साठ नंबर के सवाल है। तो अगर हम बात करें पेपर वन की तो आप देख सकते हैं कि पहला क्वेश्चन समाजशास्त्र की प्रकृति और एंथ्रोपोलॉजी से रिलेशन को लेकर था, दूसरा स्टेटस ग्रुप जाति व्यवस्था को रिलेट करके वेबर के कंसेप्ट को पूछा गया, तीसरा जो विवाह में चेंजेस आए हैं रिसेंट टाइम में वो पूछा गया, चौथा जो नागरिक समाज कैसे प्रजातंत्र की जरूरत है उसको लेकर सवाल शॉर्ट नोट्स में पूछे गए। इसी प्रकार पार्सन्स के फैमिली को लेकर जो भी कंसेप्ट रहे वहां से सवाल पूछा गया।
अगर सेकंड यूनिट की, अगर सेकंड प्रश्न की बात करें तो समाजशास्त्र यूरोपीय ज्ञानोदय एवं पुनर्जागरण के उत्पाद के रूप में उभरा है। Unit number one emergence of sociology से सवाल है। दूसरा प्रश्न जो है वस्तुनिष्ठता की अवधारणा को लेकर है यूनिट टू से विज्ञान के रूप में। इसी प्रकार सामाजिक गतिशीलता क्या है, सामाजिक स्तरीकरण एवं गतिशीलता से दस नंबर का यह सवाल है। क्वेश्चन नंबर थ्री में थोड़ा सा अनुसंधान पद्धति में हटकर पूछा है, पहले एथनोग्राफी पूछा गया है, इस बार एथनोग्राफी के व्यावहारिक डायमेंशन को ऐड करके थोड़ा सा यहां पर प्रश्न ट्विस्ट किया गया है। और आप देख सकते हैं प्रश्न क्या है कि समाजशास्त्रीय अनुसंधान में डिजिटल एथनोग्राफी एवं विजुअल कल्चर, दृश्य संस्कृति के उपयोग की बढ़ती प्रवृत्ति को आप कैसे देख सकते हैं। तो ऐसा नहीं कि एथनोग्राफी आप सबने पढ़ा है, रिसेंट टाइम में जो भी स्टडी हो रहे हैं उसमें कैसे हम डिजिटल टेक्नोलॉजी का अधिक से अधिक डेटा कलेक्शन से लेकर हर स्टेज में उसका, इसी अलावा इसके अलावा जो विजुअल कल्चर है, चाहे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, चाहे फिल्म हो, चाहे अन्य कम्युनिकेशन के जो माध्यम, उन सब का जो प्रयोग कर रहे हैं उसको उस कॉन्टेक्स्ट में यहां से सवाल है। अगला सवाल देखिए, मार्क्स की आलोचना वेबर से रिलीजन के कॉन्टेक्स्ट में लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा। इसी तरह अलगाव की विशेषता और अलगाव पर मार्क्स के विचार की आलोचना। क्वेश्चन नंबर फोर में मिक्स्ड पद्धति, बच्चों को थोड़ा ये नया लगा होगा, नया कुछ नहीं है, आपने परिमाणात्मक या भारात्मक अनुसंधान पद्धति, क्वालिटेटिव और क्वांटिटेटिव अलग अलग पढ़ी है, दोनों की मेरिट डिमेरिट्स। बेटर पद्धति क्या होगी यदि दोनों को मिला दिया जाए, और यही क्या है, मिक्स्ड मेथड। तो कहता है कि मिक्स मेथड से क्या समझते हैं, प्रथम दृष्टया बच्चों को दिक्कत जरूर हुई होगी, लेकिन अगर थोड़ा सा भी समझ का उन्होंने इस्तेमाल किया होगा तो लिख पाएंगे। सामाजिक अनुसंधान में इसके गुण और सीमाओं की चर्चा करें। गिग इकोनॉमी से लगातार सवाल जीएस पेपर वन में सोसाइटी के कॉन्टेक्स्ट में, पेपर टू में, पेपर वन में सोशियोलॉजी में, इकोनॉमिक्स में, हर जगह बन रहे हैं। तो गिग अर्थव्यवस्था की अवधारणा से सवाल बना है। कामकाज एवं रोजगार की प्रकृति पर तकनीकी प्रगति और स्वचालन, ये एक भी कार्य एवं आर्थिक जीवन से सवाल है। क्वेश्चन नंबर फाइव में अगर देखें तो सामाजिक तथ्य दुर्खिम की अवधारणा और आत्महत्या की दर किस प्रकार सामाजिक तथ्य, बहुत ही सरल सवाल थिंकर से पूछा है। दूसरा, सामान्यीकृत अन्य जनरलाइज्ड अदर्स का जो कंसेप्ट है मीड का, वो पूछा है। सेकंड, सामंती और पूंजीवादी समाज में कार्य के संगठन में क्या अंतर है, जो कार्य का अलग अलग समाजों में संगठन रहा है, जो वर्क एंड इकोनॉमिक लाइफ में आप यूनिट सिक्स में पढ़ते हैं, वो डायरेक्ट बहुत ही सरल सवाल। शक्ति किस प्रकार सत्ता से मैक्स वेबर का कंसेप्ट आप पढ़ते हैं, देखिए ये भी थिंकर से सवाल है। सामाजिक परिवर्तन में विज्ञान और प्रौद्योगिकी की भूमिकाओं का आलोचनात्मक परीक्षण करें। और एक क्वेश्चन ऑनलाइन शिक्षा और अध्यापन, ये तो बिल्कुल ही करंट सिनेरियो में बहुत ही लोकप्रिय था और आसानी से आपने देखा होगा विज्ञान और प्रौद्योगिकी से लगातार सवाल। इसी प्रकार क्वेश्चन नंबर सिक्स में सामाजिक आंदोलन में जो समकालीन है उसमें सोशल मीडिया की भूमिका से सवाल है। इसी प्रकार एक मल्टीकल्चरल सोसाइटी में जो विभिन्न प्रकार की डाइवर्सिटी है, चाहे रेशियल, चाहे लिंग्विस्टिक, चाहे रिलीजियस, उसको लेकर कैसे समाज को समावेशित किया जाता है, बड़ा ही एक प्रैक्टिकल सवाल बना है जो रिलीजन एंड सोसाइटी से है। उसके बाद आत्मावाद की अवधारणा रिलीजन एंड सोसाइटी का पहले भी पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें तो आधुनिकीकरण और धर्मनिरपेक्षता क्या अनिवार्य रूप से एक साथ चलते हैं, रिलीजन एंड सोसाइटी का पार्ट है। इसके अलावा समकालीन समाज में संप्रदाय और पंथ की तेजी से वृद्धि की परिघटना को आप कैसे समझते हैं, इसके लिए कौन-कौन से कारक हैं, सभी प्रश्न जो है हमने कक्षा में बहुत डिटेल चर्चा के। इस बार अधिकतर प्रश्न बहुत ही सरल है और वो अधिकतर कक्षा कार्यक्रम में सम्मिलित है। तो और अगर हम कहें तो एक दो प्रश्न में ही थोड़ा अलग से आपको प्रैक्टिकल डायमेंशन दिखाने की जरूरत है। अगला सवाल सात का सी, समाज में सामाजिक पदानुक्रम के निर्माण एवं रखरखाव में शक्ति विन्यास, है ना, डायमेंशन ऑफ पावर, यानी ये सामाजिक स्तरीकरण और गतिशीलता से सवाल है। इसी प्रकार लास्ट क्वेश्चन नंबर एट की बात करें तो आधुनिक परिवार न केवल एकल एवं नव स्थानीय हुए हैं बल्कि संतान केंद्रित भी हो गए हैं। आप इस changing aspects of family unit number nine नातेदारी की व्यवस्था से एक बीस नंबर का सवाल। दूसरा सामाजिक परिवर्तन के विभिन्न सिद्धांत, लास्ट आपका जो यूनिट नंबर टेन है वहां से सवाल है। सामाजिक परिवर्तन के एक रेखीय सिद्धांत की सीमाओं की, बिल्कुल ये तो ग्रेजुएशन लेवल का सवाल है जो यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत ही सरल और बीस मार्क्स का सवाल। अंतिम विभिन्न राष्ट्रों के विकास और निर्भरता के संदर्भ में वॉलरस्टीन के विश्व वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी क्लास में बहुत तेजी हमने डिस्कस किया है, डायरेक्ट सवाल है। तो पेपर वन का यदि हम प्रश्न का एनालिसिस करें तो प्रश्न का जो नेचर है बहुत ही सरल है। चलते हैं बच्चों पेपर टू के प्रश्न के बारे में चर्चा करें। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो आपका पेपर टू है, अगर हम बात करें पेपर टू की तो हमारा पेपर टू भारतीय समाज को समर्पित है और इसमें तीन सेक्शन सबको पता अगर हो कि सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी, तीन सेक्शन में पेपर टू आपका बटा हुआ है। सेक्शन में सामाजिक परिवर्तन आप देखते हैं, सेक्शन बी में आप सामाजिक संगठन देखते हैं, सामाजिक संरचना या संगठन, और सेक्शन सी में सामाजिक परिवर्तन से संबंधित, और ये भारतीय समाज का परिचय है सेक्शन ए से। अगर इस बार का ट्रेंड एनालिसिस किया जाए तो इस वर्ष सेक्शन सी से ही सिर्फ 200 मार्क्स के सवाल पूछ दिए गए।
यहां पर 200 मार्क्स कहने का मतलब कुल 400 मार्क्स का पेपर होता है, जिसमें आपको 250 लिखने होते हैं, है ना, पांच ही सवाल लिखने हैं आउट ऑफ एट। तो अगर हम सेक्शन सी जो भारत में सामाजिक परिवर्तन से समर्पित है, जिसमें आपको कुल सात टॉपिक पढ़ने हैं, सब टॉपिक, उससे 200 मार्क्स का आधा सवाल वहीं से है। सेक्शन बी का रिलेटिव सिग्निफिकेंस अभी भी बना हुआ है। अगर हम यहां पर बात करें तो 160 मार्क्स के सवाल सेक्शन बी सामाजिक संरचना या संगठन से है और सेक्शन ए से मियरली 40 मार्क्स के सवाल इस वर्ष पूछे गए। जैसे आप देखिए, अगर हम बात करें सामाजिक संरचना, जो हमारा पहला अगर हम बात करें तो पहला हमारा सेक्शन है भारतीय समाज का परिचय, जिसमें यूनिट वन है भारतीय समाज के अध्ययन के परिप्रेक्ष्य से मात्र 20 नंबर के सवाल यहां से पूछे गए। इसी प्रकार भारतीय समाज पर औपनिवेशिक शासन का प्रभाव से मात्र 20 नंबर के सवाल आए। चलते हैं सेक्शन बी की बात करें तो सेक्शन बी सामाजिक संरचना में आप सबको पता है छह यूनिट है। पहला यूनिट ग्रामीण एवं कृषक सामाजिक संरचना से 30 नंबर के सवाल आए। दूसरा यूनिट कास्ट सिस्टम, जहां से पहले ज्यादा सवाल है, इस बार जाति व्यवस्था से मात्र 20 नंबर के सवाल हैं और दोनों ही सवाल 10-10 मार्क्स के हैं। इस वर्ष कास्ट सिस्टम से बहुत कम सवाल है। अगर हम यूनिट तीन की बात करें तो भारत में जनजातीय समुदाय से भी 20 नंबर का ही सवाल पूछा है। भारत में सामाजिक वर्ग से मात्र एक शॉर्ट नोट्स औद्योगिक वर्ग संरचना पर 10 मार्क्स का पूछा गया। इसी प्रकार यदि हम यूनिट फाइव की बात करें सेक्शन बी की, तो भारत में नातेदारी की व्यवस्था से 60 नंबर का सवाल। अगर हम सबसे अधिक सवाल वाले सेक्शन की बात करें तो यूनिट सिक्स नातेदारी की व्यवस्था से 60 नंबर के सवाल है, जिसमें दो शॉर्ट नोट्स और दो अगर हम कहें तो 20 नंबर के सवाल है। इसी प्रकार धर्म और समाज जो सेक्शन बी का लास्ट यूनिट है उससे 20 नंबर के सवाल हैं। आप देख सकते हो 30 20 50 20 70 10 80 60 140 20 160 नंबर जैसा मैंने बताया वो सेक्शन बी से है, जबकि मात्र 40 नंबर सेक्शन ए से पेपर टू में पूछा है। चलते हैं सेक्शन सी से, जहां सबसे अधिक सवाल है भारत में सामाजिक परिवर्तन। यहां आप सबको पता हो, अगर आपको सिलेबस की समझ होगी तो सात यूनिट है। पहला, भारत में सामाजिक परिवर्तन की दृष्टियां से मात्र 20 नंबर के सवाल है। भारत ग्रामीण एवं भारत में ग्रामीण एवं कृषक रूपांतरण से 10 नंबर के सवाल पूछे गए। इसी प्रकार औद्योगिकीकरण और नगरीकरण से 30 नंबर के सवाल है। राजनीति एवं समाज से 40 नंबर के सवाल पूछे गए। इसी प्रकार आधुनिक भारत में सामाजिक आंदोलन से 40-50 नंबर पहले भी पूछे गए हैं, इस बार भी 40 नंबर के सवाल हैं।
इसी प्रकार जनसंख्या गतिकी से इस बार एक क्वेश्चन मात्र 20 नंबर का पूछा गया और लास्ट जो सामाजिक रूपांतरण की चुनौतियां हैं, जो आपका सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक में से एक है, उससे 40 नंबर के सवाल पूछे गए। आप देख सकते हैं बच्चों 20, 10, 30, 30, 60, 140, 160 और 200, कुल 200 अंक के सवाल सेक्शन सी से पूछे गए हैं। और पेपर टू में इस बार नया क्या था, तो इस बार करंट बेस्ड सवालों की संख्या कम रही है। विगत दो वर्ष से UPSC बहुत ही सरल सवाल बना रहा है और थोड़ा करंट बेस्ड सवाल कम बना रहा है। आज के समय में भी आपको अनावश्यक इधर उधर भटकने की जरूरत नहीं है। आपको स्टिक टू बेसिक, कहीं ना कहीं आपको बेसिक एनसीईआरटी और बेसिक टेक्स्ट बुक तक आपको सीमित रहना है। थोड़े बहुत व्यावहारिक डायमेंशन के लिए आप करंट से चीजों को जोड़कर आप देखने का प्रयास करें। और सबसे महत्वपूर्ण बात है, किसी भी टॉपिक को अनावश्यक विस्तार न दें, किसी भी टॉपिक को कम करके ना के। माना कि पेपर वन में थिंकर से धर्म और समाज और परिवर्तन से कुछ अधिक सवाल है, लेकिन कोई जरूरी नहीं कि अगले साल भी सेम पैटर्न हो। आप पूरे सिलेबस की थरली तैयारी करें, तभी भी तभी आप किसी वैकल्पिक विषय में 300 प्लस अंक जो है सिक्योर कर पाएंगे। उम्मीद करता हूं कि इस वर्ष समाजशास्त्र विषय से जिन लोगों ने भी मुख्य परीक्षा लिखी है उनके लिए प्रश्न बहुत ही सरल रहा होगा और इस वर्ष सोशियोलॉजी का अंक जो है वह बेहतर दिखेगा। चलिए, इन्हीं सभी बातों के साथ मैं गौतम आनंद आपसे विदा लेता हूं। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
नमस्कार साथियों, चलिए जो है हिस्ट्री optional का क्वेश्चन पेपर जो है आप लोग का कंडक्ट हो चुका है और एक तरीके से पेपर को देख करके बहुत ही इंथुजियास्टिक आप लोग भी होंगे। जैसा कि बार बार मैंने आप लोग से कहा हुआ है कि हिस्ट्री optional में कुछ भी नए प्रश्न नहीं बनते हैं, वही प्रश्न होते हैं, स्पिरिट सेम होती है, बस उसे नए शब्दों के साथ नया कलेवर दे दिया जाता है। तो ये क्वेश्चन पेपर मैंने आप, आप लोग के साथ जो है यहाँ पे लिया हुआ हूँ। अभी बस केवल जो है रैंडम एक हम लोग जो है इसका क्विक रिव्यू देखा जाएगा, उसके बाद एक डिटेल एनालिसिस आप लोग के साथ जल्द ही हम लोग यूट्यूब के प्लेटफॉर्म पर, PW OnlyIAS के प्लेटफॉर्म पर जल्द ही आप लोग के साथ मुलाकात किया जाएगा। बस केवल मैं एरिया आप लोग के साथ डिस्कस करना चाहता हूं कि जो क्लास में पढ़ाया गया, जो क्लास में किया गया, जैसे कि मेंस में आपने देखा था, मेंस में एकदम डायरेक्टली वही चीजें थी, यहाँ भी मोस्ट ऑफ क्वेश्चन डायरेक्टली है, कुछ क्वेश्चन जो है शब्द बदल करके उन्हीं प्रश्नों को रखा गया है। तो आइए देखते हैं, ये पेपर वन है, पेपर, अ, पेपर टू है एक्चुअली, ये जो है मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का। देखते हैं हम लोग पेपर वन से ना हो तो स्टार्ट करते हैं। पेपर वन में मैपिंग का सेगमेंट है, मैपिंग पे हम लोग डिटेल एक अलग से वीडियो बनाया जाएगा। यहाँ पर देखना है हड़प्पा कला आध्यात्मिक और आनुष्ठानिक जीवन के साथ साथ उनकी सौंदर्य संबंधी संवेदनाओं को भी समझने में योगदान करती है।
बहुत ही आसान सा प्रश्न है, अगर जीएस में भी आपने किया होगा तो जीएस में भी हड़प्पा कला है, तो कला में भाई मूर्ति कला है, कांस्य कला है, तो इसके अलावा जो हड़प्पा सभ्यता की नगर योजना है, उनकी जो है मुहरे हैं, उसमें आपको बताना है कि कैसे आध्यात्मिक और आनुष्ठानिक जीवन के साथ साथ उनकी सौंदर्य संबंधी, तो सौंदर्य संबंधी में नर्तकी की मूर्ति मिली हुई है, क्वाइट एनफ है बताने के लिए। इसके साथ साथ जो है बर्तनों पर जो बी आर डब्ल्यू है उस पर जो कुछ पेंटिंग किया गया है क्वाइट सफिशियंट है उसे समझने के लिए। तो इन द सेंस क्या है, इन द सेंस के ये क्वेश्चन हम लोग के क्लास से ही जो है वो पिकअप किया गया है। भारत में विभिन्न प्रकार की महापाषाणिक समाधान प्रथाओं पर चर्चा कीजिए। अभी जस्ट जीएस के बैच में जो ऑफलाइन में ले रहा था, जीएस के बैच में इवन जो है तीन प्रकार के समाधान के बारे में चर्चा किया गया है, उन्हीं समाधान के बारे में इन्होंने क्वेश्चंस पूछा हुआ है और कह रहे हैं कि इससे प्राप्त पुरातात्विक साक्ष्य में धार्मिक मान्यताओं और सांस्कृतिक प्रथाओं को जानने में कितना मदद करते हैं। और किसी भी समाधान पद्धति उस समुदाय के सांस्कृतिक मान्यताओं को ही तो दिखाएगा भाई ना। तो इस तरीके से ये क्वेश्चंस रामशरण शर्मा की एनसीईआरटी में भी डायरेक्टली इसका आंसर आप लोग को मिल जाएगा। ऐसे ही आगे बढ़ते हैं और लंबा बच्चों वो है 10 से 15 मिनट का ही वीडियो हम लोग जो है इसको कॉन्फाइन रखा जाएगा, डिटेल एनालिसिस आप लोग के साथ लाया जाएगा। ये रैंडम हम लोग जो है एक डिस्कशन कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं, कुछ कुछ क्वेश्चंस को मैं पिकअप करता रहूंगा। करें कि मौर्य साम्राज्य के सामाजिक धार्मिक परिदृश्य को आकार देने में बौद्ध धर्म की भूमिका पर चर्चा कीजिए। तो मौर्य, महान मौर्य साम्राज्य कहा जाता है भाई, और उनके सामाजिक धार्मिक परिदृश्य को सम्राट अशोक का जो धम्म नीति है, धम्म नीति में मैंने कई बार आप लोग से चर्चा किया है। तो अपसिनवे बहु के हने दया दाने सचे सोचवे माधवे साधवे च यमचू धम्मम। तो कहने का अर्थ क्या है भाई कि इनकी जो एक अंतर्राष्ट्रीय पहचान बनती है मौर्यों की, उसके पीछे कहीं न कहीं जो है उनकी धम्म नीति, और धम्म नीति में एक तरीके से बौद्ध धर्म की जो अच्छाइयां हैं, अहिंसा का सिद्धांत है, उसे जिम्मेदार माना जाता है। ऋग्वैदिक काल के उत्तर वैदिक काल के बीच में राज्य संस्था और कर प्रणाली के आ, कह रहे हैं कि पराक्रम की चर्चा कीजिए। तो सारे बैच में एनसीईआरटी में इस बार जो है ऐसा ही प्रश्न जो है मेंस में भी पूछा था। हम लोग चूंकि चार्ट में करते हैं तो यहाँ पे बस इन्होंने कहा है कि सब कुछ मुझे मत बताइए, जीएस में वो समाज और अर्थव्यवस्था करके पूछे थे, ये उसके और एक स्टेप अंदर जा रहे हैं। राज्य संस्था, सभा संस्था और विदत है वो हो गया, कर प्रणाली जो है इनका बलि और भाग है। उसी तरीके से अब ये एग्जैक्टली क्लियर नहीं हो रहा है, जब टाइप होकर के क्वेश्चन आ जाएगा तो वो ज्यादा डिटेल में हम लोग देखेंगे। तो बस केवल स्पेसिफिक उन्हीं दो तीन बातों पर हम लोगों को चर्चा करना है। छठी और आठवीं शताब्दी ईस्वी के बीच पल्लव चालुक्य संघर्ष।
हाल फ़िलहाल में भी अभी आप लोगों ने optional बैच में भी किया था और लगभग एक महीना पहले आप लोगों ने जीएस बैच में भी किया था, लगभग डेढ़ सौ सालों तक चला था, चार चरण में चला हुआ था। तो इस तरीके से पल्लव चालुक्य संघर्ष से ये क्वेश्चंस पहले से एजम्पशन मैंने कहा था कि ये पूछा जाता है। त्रिपक्षीय संघर्ष, पल्लव चालुक्य संघर्ष और विजय विजयनगर बहमनी साम्राज्य का संघर्ष बहुत ही पोटेंशियल क्वेश्चंस में आते हैं। आगे बढ़ते हैं, बेसर शैली के मंदिर स्थापत्य की मुख्य विशेषताओं को बताइए। बेसर शैली भी अभी हम लोगों ने कुछ दिन पहले ही किया था और उसमें आपको बताया गया था कि कोई कला की स्वतंत्र विधा नहीं है, नागर और द्राविड़ की विशेषताएँ इसमें जो हैं वो समाहित होती हैं। तो उन्हीं विशेषताओं को हमें यहाँ पे रखना है। फिरोज शाह तुगलक की आर्थिक नीतियों का मूल्यांकन कीजिए, डायरेक्ट क्वेश्चंस नोट्स में दिया गया है। आर्थिक नीतियों में वो जो हॉर्टिकल्चर को प्रमोशन देते हैं, पहले ऐसे शासक रहते हैं सल्तनत के या भारतीय इतिहास के जिन्होंने अपने आय की गणना करवाई थी, पांच पांच नहरों का निर्माण करवाया था, सिंचाई व्यवस्था का विस्तार करवाया था, नवीन सिक्का अर्धा और बिख का उन्होंने प्रचलन करवाया था। इस तरीके से उनकी आर्थिक नीतियों का जो है वो मूल्यांकन करना है। मध्यकालीन भारतीय संस्कृति में कलंदरिया के योगदान का मूल्यांकन करना है, कलंदरिया संप्रदाय रहता है उसके बारे में हम लोग को चर्चा करना है। आगे कह रहे हैं कि पुर्तगाली औपनिवेशिक उपक्रम की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए। देखिए शब्द कैसे बदल रहे हैं, कह रहे हैं पुर्तगीज कॉलोनियल इंटरप्राइजेस पे चर्चा करना है। तो ये भी बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, इसको जब हम लोग डिटेल में डिस्कशन किया जाएगा तब आपको समझ में आएगा कि in what ways they are the easy, मतलब वही चीजें जो पढ़े हैं बस उसे नए कलेवर में पूछा गया है। औरंगजेब के शासनकाल के दौरान किसान विद्रोह के कारण, ये थोड़ा सा टफ क्वेश्चन है जो थोड़ा सा डीप में जाकर के पूछा है, मतलब मुगल काल का कृषक ना पूछ करके डायरेक्ट औरंगजेब पे पूछा गया, तो थोड़ा सा फैक्चुअल ओरिएंटेड क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चंस में, मराठा की गुरिल्ला युद्ध रणनीति बड़ी और अधिक स्थापित सेनाओं के खिलाफ उनकी सैन्य सफलताओं में कैसे योगदान दिया। अगर मराठों की सफलता की बात किया जाए, छत्रपति शिवाजी महाराज की सफलता की बात किया जाए, तो उनकी गुरिल्ला युद्ध पद्धति ही उसमें जो है एक निर्णायक भूमिका निभा रही होती है। या दुनिया की किसी भी, अगर नेपोलियन भी भाई उनके नाक में किसी ने दम किया तो वो कौन था? स्पेन था, स्पेन का गुरिल्ला युद्ध पद्धति था, आइबेरिया का पठार था। क्लास में प्रश्न भी हम लोगों ने किया हुआ था कि जिस प्रकार स्पेन के नासूर ने नेपोलियन का पतन कर दिया, उसी प्रकार दक्कन के फोड़े ने औरंगजेब का पतन कर दिया। इसी तरीके से वियतनाम में जो हो ची मिन्ह रहते हैं उनकी गुरिल्ला युद्ध पद्धति जो रहती है, दुनिया के हर जगह पे गुरिल्ला युद्ध पद्धति अगर पहाड़ी पठारी क्षेत्र है तो उनके लिए बहुत ही मुफीद रही है।
आगे बढ़ते हैं, देखते हैं इंडो इस्लामिक वास्तुकला के विकास में बहमनी सुल्तान के योगदान पर चर्चा कीजिए। ब्रीफ में, मैं तो उसमें भी हम लोग करते हैं जो है जीएस वाले में भी किए हुए हैं, और हॉलिस्टिक वे में जाकर के आप नोट्स को, जो कंपाइलेशन नोट्स है उसको पलट करके देख सकते हैं। डायरेक्टली जो है क्लास में इसका नोट्स हम लोग बनाए हुए हैं बहमनी आर्किटेक्चर का। अगला क्या है भाई, अठारहवीं सदी के भारत की राजनीतिक अर्थव्यवस्था पर पानीपत का तीसरा युद्ध। अक्सर जो है वो इसके पहले भी प्रश्न जीएस में पूछे तो नहीं कि क्यों इतिहास की सभी निर्णायक लड़ाइयां पानीपत के युद्ध में हुई हैं, तो इसे भी इन डिटेल हम लोग समझा जाएगा। आगे जो है कैसे यूरोपीय व्यापारी कंपनियों की स्थापना के फलस्वरूप भारत में नगरीकरण की प्रक्रिया का परीक्षण कीजिए। औद्योगिक क्रांति से जीएस में प्रश्न पूछा था, मोर और लेस कह सकते हैं कि एक ही परिवार का ये प्रश्न जो है वो है। औद्योगिक क्रांति यूरोप में हुआ, उसका प्रसार धीरे धीरे कॉलोनी, चूंकि भारत है भाई तो यूरोपीय व्यापारी यहाँ भी आते हैं, आते हैं तो वही जो है कुछ केंद्रों पर रह करके अपने भारत के जो कच्चे माल हैं, अपने देश से बने हुए जो विनिर्मित सामान है, उन सारी गतिविधियों को बढ़ावा दे रहे हैं। वही सारे क्षेत्र नए नगरीकरण के रूप में आते हैं। क्योंकि यूरोपीय कंपनियां हैं भाई तो मुद्रा का जो अर्थव्यवस्था का मौद्रीकरण करते हैं, इससे भी नगरीकरण को बढ़ावा मिल रहा है। तो इन्हीं प्रश्न पे क्या है, इन्हीं प्रश्न पे हम लोग को बातचीत करना है, लेकिन परीक्षण करे कह रहे हैं तो कुछ नकारात्मक पक्षों को भी देखा जाएगा। अगला मुद्दा क्या है, तो अब भाई पेपर टू है, पेपर टू का ये सेक्शन ए है। सेक्शन ए में आप देख रहे हैं प्लासी के युद्ध के बाद भाड़े के सैनिक राजा निर्माता बन गए थे, भाड़े के सैनिक राजा निर्माता बन गए थे। तो प्लासी का युद्ध कोई वास्तविक युद्ध नहीं बल्कि एक धोखा था, कहीं ना कहीं वहीं से जो है इसके आपको आ, रूट्स इस प्रश्न के अगर आंसर का खोजा जाए तो जड़ें कहीं ना कहीं वहां पर जाकर के मिल जाती हैं। वैसे ही कहना है उपयोगितावाद के मूल्यों ने कंपनी प्रशासन को भारतीय समाज में सुधार के प्रयास के लिए प्रेरित किया। उपयोगितावाद इस पे भी डिटेल में चर्चा हुआ था, जीएस में भी हम लोगों ने चर्चा किया था। उपयोगितावाद सिद्धांत ब्रिटेन में क्या कहता है कि अधिकतम लोगों का अधिकतम कल्याण, मतलब कि क्या है ब्रिटेन के लोगों का अधिकतम कल्याण, वही व्यापारियों के लिए भी वो दृष्टिकोण होता है। तो कह रहे हैं कि मूल्यों ने कंपनी प्रशासन की भारतीय समाज में, भारतीय जो रूढ़िवादी समाज है उसको अगर प्रोग्रेसिव बनाया जाए, इंग्लिश एजुकेशन उनको दिया जाए, उनको जो है सूट बूट टाई वो किया जाए, तो उससे क्या होगा, वो पश्चिमी उपभोक्तावादी संस्कृति का एक कंज्यूमर बेस बनकर के उभरेंगे। इसे ही इस प्रश्न में हम लोगों को उभारना है। ऐसे ही आया जाए 1935 के अधिनियम से प्रश्न पूछा गया है, बेहद ही आसान सा प्रश्न है। फिर कह रहे हैं भारत में ब्रिटिश राजस्व नीतियों के फलस्वरूप कृषि वाणिज्यीकरण की गति में वृद्धि हुई।
कॉमर्शियलाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चरल क्रॉप्स, ये उनका मेन ऑब्जेक्टिव्स रहता है। तो इनकी जो राजस्व की नीतियां हैं, राजस्व की नीतियां में भू राजस्व की दर है, उसके साथ साथ और भी उनकी नीतियां हैं, उन सबके परिप्रेक्ष्य में हमें इस प्रश्न पे चर्चा करना है। अगला बच्चों प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न जो है अठारह का जो है महान विद्रोह है। तो अठारह के महान विद्रोह को भी आ, हम लोगों ने काफी इन डिटेल में किया हुआ है बच्चों। चूंकि मुझे बस केवल एक रैंडम क्विक रिव्यू लेना है, इन डिटेल एनालिसिस हम लोग जो है दो पार्ट में इसका किया जाएगा, पेपर वन और पेपर टू में। तो आइए जो है आगे बढ़ते हैं और इसी तरीके से सालबाई की संधि से प्रश्न पूछा गया है। क्षेत्रवाद, संप्रदायवाद, नक्सलवाद, ये सारे वाद जो हैं तो उसमें से क्षेत्रवाद पे प्रश्न पूछा गया है। औपनिवेशिक शासन के विरुद्ध अपने संघर्ष में एक दूसरे को मजबूत करने के लिए ट्रेड यूनियन जो है, मजदूर आंदोलन आप लोग को बताया गया, उसी परिप्रेक्ष्य में ट्रेड यूनियन है, वहां से प्रश्न पूछा गया है। फिर जो है सेक्शन बी में वर्ल्ड हिस्ट्री है, प्रबोधन के विचारकों द्वारा उठाए गए विचार पुरातन राज के समाज तथा राजनीतिक व्यवस्था के लिए बेहद अस्थिर और चुनौतीपूर्ण थे। अब प्रबोधन के विचार में कांट हैं, लॉक हैं, आ, फिर आगे चल करके रूसो आते हैं। तो प्रबोधन में क्या रहता है भाई? प्रोग्रेसिव थिंकिंग रहती है, रेशनल आइडियाज रहता है, वहां से प्रश्न पूछा गया है। अमेरिकी गृह युद्ध औद्योगिक उत्तर तथा, अब इन डिटेल जाने से बेहतर है कि अमेरिकी जो सिविल वॉर है वहां से प्रश्न है। सिविल वॉर पे भी हम लोगों ने कारण क्या था, उसका प्रभाव क्या था, अब्राहम लिंकन की भूमिका क्या थी, ये सब हम लोगों ने देखा ही था। जर्मनी के एकीकरण में जितना कोयले और लोहे का उत्पाद था उतना ही रक्त और लौह की नीति भी जिम्मेदार थी, इसे भी हम लोगों ने देखा था। बिस्मार्क की आयरन एंड ब्लड पॉलिसी रहता है। आगे फिर कह रहे हैं कि उन्नीस सौ नवासी की क्रांतियों ने न केवल सरकारों को ही नष्ट किया, उन्होंने एक विचारधारा का भी अंत किया। तो इस तरीके से वर्ल्ड हिस्ट्री में अगर देखेंगे तो उन्नीस सौ नवासी में जो है बर्लिन की दीवार का गिरना है, तो वहां से रिलेटेड ये क्वेश्चंस जो हैं वो रखा गया है। इंग्लैंड में औद्योगिकरण जो है, औद्योगिक क्रांति ब्रिटेन में ही हुआ था, तो औद्योगिक क्रांति से ये प्रश्न पूछा गया है। प्रथम विश्व युद्ध से प्रश्न है, रूस में औद्योगिकरण का जो प्रसार है वहां से प्रश्न पूछा गया है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर से क्वेश्चन पूछा गया है। यूरोप आर्थिक, यूरोप का ईईसी जो रहता है, इस पर बाकायदे जो है इन डिटेल नोट्स भी आपको दिलवाया गया था, वहां से प्रश्न पूछा गया है। दक्षिण अफ्रीका का जो अपार्थिज्म है वहां से प्रश्न पूछा गया है। फिर जो है लैटिन अमेरिका में अल्प विकास किस हद, हद तक नव साम्राज्यवाद का कारण हुआ, वहां से भी प्रश्न पूछा गया है। तो ये क्या है बच्चों, ये एक तरीके से जो है आपका पूरा जो है इन डिटेल जो है हम लोगों ने एनालिसिस इस सेगमेंट में रखा है। तो जल्द ही हम लोग आप लोग के साथ आ रहे हैं पूरा एक कंप्लीट जो है पेपर वन और पेपर टू के सेपरेट वीडियो के साथ। Stay tuned with our channel, YouTube channel. Till then all the best.